नमस्कार, जय भीम दोस्तों। जैसे कि आप जानते हैं कि मैं हमेशा अलग-अलग नए-नए तरीके की सब्जी वगैरह शेयर आप लोगों से करते रहती हूँ। आज मैं फिर आपके लिए एक बहुत ही टेस्टी बनने वाली गोभी की सब्जी लेकर आई हूँ। तो चलिए देखते हैं हम लोग की एकदम चटपटी सी गोभी कैसे बनती है। तो ये मैंने गोभी का एक फूल ले लिया है, मतलब आधा किलो हमारी गोभी है और इसे हम लोग बहुत अच्छे से हमने इसे पहले धुल लिया है पानी से और इसे पानी इसका पूरा सुखा लिया है, मतलब थोड़ी देर के लिए पंखे में डाल दिया था तो इसका पानी पूरा सूख चुका है। और अब हमें इसकी करना है कटिंग। तो ये जो हमारे गोभी के जो पत्ते हैं इसमें बहुत से प्रोटीन और विटामिन रहते हैं, इसलिए हमें इसे फेंकना नहीं है, क्योंकि बहुत से लोग जैसे पत्ते अगर रहते हैं और गोभी की ही सब्जी बनाना है तो पत्तों का यूज नहीं करते हैं और वो फेंक देते हैं। लेकिन आज मैं इन गोभी के पत्तों का भी कैसे उपयोग करती हूँ आप आगे वीडियो में देखेंगे। बहुत ही टेस्टी बनने वाली है हमारी पत्तेदार सब्जी। तो चलिए देखते हैं कि पत्ते को भी हमने बारीक बारीक काट लिया है और धुल तो मैंने पहले ही लिया था। तो ये बारीक बारीक पूरे हमारे पत्ते भी कट चुके हैं और साथ में अब हमें काटना है गोभी। अब ये पूरे फूल है इसका, तो इसे हमें थोड़ा लंबे लंबे आकार का काट लेना है। तो आप ये देख पा रहे होंगे कि हाथ से ही मैं तोड़ रही हूँ और फिर इसके दो दो भाग इसमें चाकू से मुझे करना है। तो ये मैंने चाकू से दो दो भाग कर लिए। वैसे अगर हम लोग हाथ से भी अगर दो भाग करना चाहे तो हो जाते हैं, क्योंकि गोभी बहुत नरम होती है, जिस जैसे भी काटना है हम लोग गोभी को आराम से काट सकते हैं। तो ये आप देख रहे हैं कि मेरी सारे गोभी और पत्ते दोनों कट चुके हैं। साथ में मैंने इसमें दो आलू भी लिए हैं। तो ये हमने पूरी कटिंग करने के बाद में तेल गरम करने के लिए रख दिया और गोभी को हमने इसमें थोड़ा सा कुरकुरा होते तक तल लिया है। और बहुत ही टेस्टी एकदम सूखी और अलग ही सब्जी बनने वाली है आज दोस्तों। अगर आप देखेंगे तो बोलेंगे कि गोभी की सब्जी तो हमने पहले भी बहुत बार खाई है, लेकिन ऐसी सब्जी बनाकर नहीं खाई है। तो चलिए देखते हैं कि हमारी ये जो गोभी है इसे हमने थोड़ा कुरकुरा होते तक तल लिया है। तो अभी आप देख रहे हैं कि मेरी पूरी गोभी तल चुकी है। और इसके बाद में हमने जितने भी जैसे दो आलू काटी थी तो इस आलू को भी हमें तल लेना है। मतलब इसमें तेल तो लगता नहीं है ज़्यादा। और तेल जैसे कई बार हम लोग सोचते हैं कि तेल में तल रहे हैं तो तेल बहुत सब्जी में तेल हो जाएगा, लेकिन जब हम लोग गोभी और आलू की सब्ज़ी बनाते हैं उसमें जितना तेल हम लोग डालते हैं उतना भी तेल इस सब्ज़ी में नहीं रहता है। लगता है कि हम लोग तल कर बना रहे हैं तो बहुत ज़्यादा तेल रहेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। बिल्कुल पूरा तेल हमारी जो सब्ज़ी होती है पूरा सोख लेती है। तो ये मेरी आलू भी तल कर मैंने इसे बाहर निकाल लिया है और एकदम अलग ही रेसिपी बता रही हूँ दोस्तों, बहुत पसंद आएगी आप लोगों को और बहुत जल्दी भी बन जाती है। अब साथ में हमने जो पत्ते काटे थे, अब ये पत्तों का उपयोग तो हम लोग कई बार जैसे भाजी बनाकर भी कर सकते हैं, या फिर इसे हम लोग अधिकतर सब्जी में नहीं डालते। वैसे रस्से वाली सब्जी अगर हम लोग बनाते हैं तो बहुत अच्छी लगती है वो भी, लेकिन आज मैं कुछ अलग ही सब्जी बना रही हूँ। तो ये मेरे पत्ते वगैरह सब तल गए हैं। साथ में जो लहसुन और अदरक, हम लोग लहसुन और अदरक का पेस्ट बनाकर डालते हैं, लेकिन आज मैं अदरक और लहसुन का पेस्ट नहीं बना रही हूँ। आज हमने लंबे लंबे लहसुन और अदरक काट लिया है और साथ में इसे भी तल लिया है। ये मेरी भुंजिया रेसिपी है और बहुत ही स्वादिष्ट और एकदम चटपटी, जैसे हम लोग कभी टिफ़िन वगैरह के लिए भी बनाना है तो बहुत जल्दी बन जाती है और एकदम चटपटी सी बनती है, तो बहुत टेस्टी लगती है। तो ये मेरे अदरक और लहसुन भी तल चुका है। उसके बाद में अब हम लोग देखेंगे कि मैंने एक बड़ा सा प्याज कटा था मेरा वाला, तो ये मैंने प्याज भी इसमें डाल दिए। साथ में चार छः हमारी हरी मिर्ची है कटी हुई, इसे भी मैंने तेल में तल लिया है। वैसे हम लोग जब सब्जी फ्राई करते हैं तब हम लोग प्याज और मिर्ची डालते हैं, लेकिन आज मैं सब्जी फ्राई नहीं कर रही हूँ, बस मैं आज आप लोगों को अलग एक हट कर रेसिपी बता रही हूँ। तो ये मेरे प्याज और मिर्ची भी मतलब थोड़ा लाल होते तक हम लोग सब्जी कैसे बनाते हैं उसी प्रकार से हमें इसे भी भून कर अलग निकाल लेना है। तो ये मेरे पूरे प्याज मिर्ची मतलब जितनी भी सब्जी थी हमारी पूरी हमने इसे तल कर बाहर निकाल ली है। और उसके बाद में हल्का सा तेल डालना है हमें जीरा भूनते तक। तो ये बहुत कम तेल है मेरा, आप देख पा रहे होंगे। इसमें डाल दिया है मैंने एक चम्मच जीरा और उसके बाद में हमने जितनी भी सब्जी तली हुई है ये पूरी इसमें डाल दी है। साथ में हमें डालना है इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर। आप देख रहे हैं क्योंकि हल्दी के बिना तो सब्जी हमारी टेस्टी दिखती भी नहीं है और लगती भी नहीं है। साथ में हमने डाल दिया है एक चम्मच नमक। नमक हमारे अनुसार हम लोग डाल सकते हैं कम ज़्यादा। और उसके बाद एक चम्मच हमने डाल दिया लाल मिर्ची पाउडर और एक चम्मच ही हमने डाला है धनिया पाउडर।
और बस इसे मिक्स कर देना है, हमें कोई गरम मसाला नहीं डालना है, कुछ नहीं डालना है। उसके बाद भी हमारी इतनी टेस्टी और चटपटी सब्जी बनने वाली है। और अधिकतर बच्चे वगैरह स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, या फिर अगर हमारे यहाँ अगर कोई जॉब वाले हैं, उनके लिए ये चटपटी सब्जी बहुत ही टेस्टी दिखती भी है और लगती भी है खाने में। तो दोस्तों आज की मेरी ये चटपटी रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करना दोस्तों। Thank you, नमस्कार, जय भीम। आज।